देश में caa लागू हो चुका है। रोकने की लाख कोशिश की गई, बावजूद इसके caa लागू कर दिया गया है और अब हजारों शरणार्थियों को भारत की नागरिकता मिल जाएगी। लेकिन हो सकता है आपके मन में ये सवाल खड़ा हो रहा हो कि आखिर इसकी जरूरत क्यों आन पड़ी, या बहुत से लोग जो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि जब नागरिकता देनी थी तो मुसलमानों को इससे बाहर क्यों रखा, क्यों नहीं उन्हें भी इस नागरिकता में शामिल किया गया। उन सभी के सवालों का जवाब इस वीडियो में आपको मिलने जा रहा है। देखिए, जब भारत और pakistan का विभाजन हुआ था उस वक्त pakistan बना था इस्लामिक देश, इस आधार पर कि वहां पर मुस्लिम रहेंगे और इसी आधार पर दोनों देश का विभाजन किया गया था। लेकिन वो जो पूर्व संध्या थी ना, विभाजन जब हुआ था तो इस कल्पना के साथ की गई थी कि दोनों ही देश के जो माइनॉरिटीज हैं वो अपने देश में सुरक्षित रहेंगे, उनके संवैधानिक हित सुरक्षित रहेंगे और वहां पूरी तरह से उनका कल्याण होगा। भारत ने ये जो वायदा था या ये जो परिकल्पना थी उसको साकार किया, लेकिन pakistan ने ऐसा नहीं किया। वहां पर जो अल्पसंख्यक थे हमेशा उनके ऊपर प्रताड़ना हुई है, उनके तमाम जो हक हैं उन्हें छीना गया है। और वो संधि शायद जिसके बारे में आप नहीं जानते होंगे उसके बारे में आपको बताती हूँ, नेहरू लियाकत संधि, इसके ऊपर हस्ताक्षर किया था दोनों ही देश के प्रधानमंत्रियों ने। 8 अप्रैल 1950 को भारत और pakistan के प्रधानमंत्री की तरफ से हस्ताक्षर इसके ऊपर किया गया था, जिसमें इस बात को माना गया था कि दोनों ही देश अपने अल्पसंख्यकों को उसी तरह से ट्रीट करेंगे जैसे वहां पर बहुसंख्यक रहते हैं। आए दिन pakistan के अंदर अभी भी आप सुन रहे होंगे कि कैसे लड़कियों को अगवा कर लिया जाता है, वो चाहे सिख धर्म की है, हिंदू धर्म की है, उन्हें अगवा किया जाता है, गुरुद्वारे तोड़े जाते हैं, वहां पर मंदिर तोड़े जाते हैं। जिस वक्त भारत pakistan का विभाजन हुआ था, pakistan के अंदर बताया ऐसा जाता है तकरीबन 450 मंदिर थे, जिनमें से 408, 410, 415 मंदिरों के ऊपर कब्जा हो चुका है, वहां पर दफ्तर खुल गए हैं, सरकारी दफ्तर है, ऑफिस वहां पर बना दिए गए हैं, मंदिर टूट रहे हैं, लोगों के हकों को मारा जा रहा है। और ये, ये जो माइनॉरिटीज वहां पर है वो फिर कहां जाएगी भाई? आजादी के वक्त तो pakistan में जितने भी हिंदू रुके हुए थे, सिख रुके हुए थे, ईसाई रुके हुए थे, उन्होंने यही माना था कि चूंकि आजादी के पहले से हम यहाँ पर रहे तो आगे भी हम इसी देश में अपना जीवन यापन करेंगे। लेकिन समय जैसे जैसे बीतता गया उनके हक मारे जाते रहे। और सबसे बड़ा उदाहरण इसका यह है कि भारत में माइनॉरिटीज की संख्या बढ़ी है और pakistan में घटी है। pakistan में इस वक्त अगर हिंदुओं की आबादी की हम बात करें तो वो तकरीबन 1.5% के आसपास ही है, जो कि आज़ादी के वक्त से अब तक लगातार घटती चली आ रही है। बहुत सी ऐसी माइनॉरिटीज वहां पर हैं जिनकी संख्या दहाई तक भी नहीं पहुंच रही है, मतलब कुछ वहां पर 6 फैमिलीज बची रह गई हैं, किसी दूसरे धर्म की शायद 8 फैमिलीज बची रह गई हैं। तो इसीलिए caa क्यों लाया गया, सबसे बड़ा जवाब इसका यही है कि वो माइनॉरिटीज जिन्हें पूरे विश्व में कहीं पर भी शरण नहीं मिल रही है, हिंदू, सिख, ईसाई, बौद्ध, पारसी, ये तमाम वो जातियां जहां पर pakistan, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, इन तीनों ही जगहों पर जुल्म हुआ, ये लोग भाग करके भारत आए और कई साल से यहाँ पर रुके हुए हैं। और मुस्लिमों को इसमें शामिल नहीं करना इसीलिए क्योंकि बाकी ये जो मुल्क हैं जहां से शरणार्थी आए वो तो है ही इस्लामिक कंट्रीज, वहां पर तो मुसलमानों की शरण है ही। तो सबसे बड़ी वजह ये जो नेहरू लियाकत संधि हुई थी उसका पालन नहीं करना pakistan की वजह से वहां पर हिंदुओं को, सिखों को प्रताड़ित किया जाना, उनका शरणार्थी बन के भारत आना और उसी संधि का पालन नहीं करने की वजह से अब ये caa लाया गया है।